नीती वच्चन 20 अध्याई 15 से 24 तक सोना और बहुत से मुंगे तो है परन्तु ग्यान के बाते अन्मोल मनी टहरी है जो अंजानी का उत्तरदाई हुआ उसका कपड़ा और जो पराय का उत्तरदाई हुआ उससे बंदक की वस्तु ले रख चोरी चीपे की रोटी मनुशे को मीठी तो लगती है परन्तु बाद में उसका मुं कंकडों से भर जाता है सब कल्पनाय सम्मती ही सिस्थिर होती है और युक्ती के साथ युद्ध करना चाहिए जो लुथराई करता फिरता है वो भेद प्रगट करता है इसलिए बकवादी से मेल जोल न रखना जो अपने माता पिता को कोस्ता उसका दिया बुझ जाता और गोर अंधकार हो जाता है जो भाग पहले उतावली से मिलता है अंत में उस पर आशिश नहीं होती मत कह मैं बुराई का बदला लूँगा वरन यहवा की बाट जोता रहे वो तुझको चुड़ाएगा घटते बढ़ते बढ़करों से यहवा गृणा करता है और चल का तराजू अच्छा नहीं मनुशे का मार यहवा की ओर से टहराया जाता है आदमी कैसे अपना चलना समझ सके पहला कुरूंतियों 14 अध्या 1 से 19 तक प्रेम का अनुकरन करो और आतमी कवरदानों की भी धुन में रहो विशेश करके यह की भविश्यवानी करो क्योंकि जो अन्य भाषा में बाते करता है वो मनुश्यों से नहीं परंतु परमेश्वर से बाते करता है इसलिए कि उसकी बाते कोई नहीं समझता क्योंकि वो भे बाते करता है वह अपनी ही उन्नती करता है परन्तु जो भविशिवानी करता है वह कलीसिया की उन्नती करता है मैं चाहता हूं कि तुम सब अन्य भाशाओं में बाते करो परन्तु इससे अधिक यह चाहता हूं कि भविशिवानी करो क्योंकि यदि अन्य भाशाय बोलने वाला कलीसिया की उन्नती के लिए अनुवाद न करे तो भविश्यवानी करने वाला उससे बढ़कर है इसलिए हे भाईयो यदि मैं तुम्हारे पास आकर अन्य भाशाओं में बाते करूं और प्रकाश या ज्यान या भविश्यवानी या उपदेश की बाते तुमसे न करूं तो फूंका या बजाया जाता है वो कैसे पहिचाना जाएगा और यदि तूरही का शब्द साफ न हो तो कौन लडाई के लिए तैयारी करेगा ऐसे ही तुम भी यदि जीब से साफ साफ बाते न कहो तो जो कुछ कहा जाता है वो कैसे समझा जाएगा तुम तो हवा से बाते करन बोलने वाले की दृष्टी में परदेशी टहरूंगा और बोलने वाला मेरी दृष्टी में परदेशी टहरेगा इसलिए तुम भी जब आत्मिक वर्दानों की धुन में हो तो ऐसा प्रयतन करो कि तुम्हारे वर्दानों की उन्नती से कलिस्या की उन्नती हो इस कारण जो अन प्रातना करे कि उसका अनुवाद भी कर सके इसलिए यदि मैं अन्य भाशा में प्रातना करूं तो मेरी आत्मा प्रातना करती है परन्तु मेरे बुद्धी काम नहीं देती अतह क्या करना चाहिए मैं आत्मा से भी प्रातना करूंगा और बुद्धी से भी प्रातना करूंगा मैं आत्मा से गाऊंगा और बुद्धी से भी गाऊंगा नहीं तो यदि तो आत्मा ही से धन्यवाद करेगा तो फिर अज्ञानी तेरे धन्यवाद पर आमिन कैसे कहेगा क्योंकि वो तो नहीं जानता कि तू क्या कहता है तू तो भली बांती धन्यवाद करता है परंतु दूसरे की उन्नती नहीं होती मैं अपने परमेश्वर का धन्यवाद करता हूँ कि मैं तुम सबसे अधिक अन्य भाशाओं में बोलता हूँ परन्तु कलिस्या में अन्य भाशा में दस अजार बाते कहने से यह मुझे और भी अच्चा जान पड़ता है कि दूसरों को सिखाने के लिए बुद्धी से पांच ही बाते कहूं दूसरा इतिहास दस अद्धाय एक से उन्नीस तक रहूबियाम शक्खेम को गया क्योंकि सारे इसराली उसको राजा बनाने के लिए वहीं गये थे जब नाबात के पुत्र यारोबाम ने यह सुना वो तो मिस्र में रहता था जहां वो सुलिमान राजा के डर के मारे भाग गय तो वो मिस्र से लौट आया तब उन्होंने उसको बुलवा भेजा अतह यारोबाम और सब इस्राइली आकर रहूबियाम से कहने लगे तेरे पिता ने तो हम लोगों पर भारी जुआ डाल रखा था इसलिए अब तो अपने पिता की कठिन सेवा को और उस भारी जुए को ज इन बुढों से जो उसकी पिता सुलेमान के जीवन भर उसके सामने उपस्तित रहा करते थे यह कहकर सम्मती ली इस प्रजा को कैसा उत्तर देना उचित है इसमें तुम क्या सम्मती देते हो उन्होंने उसको यह उत्तर दिया यदि तो इस प्रजा के लोगों से अच्छा ब जवानों से समती ली जो उसके संग बड़े हुए थे और उसके समुक उपस्त रहा करते थे उनसे उसने पूछा मैं प्रजा की लोगों को कैसा उतर दूँ इसमें तुम क्या समती देते हो उन्होंने तो मुझसे कहा है जो जुवा तेरे पिता ने हम पर डाल रखा है उसे तू उसे हमारे लिए हलका कर तू उनसे यों कहना मेरी चिंगुलिया मेरे पिता की कटी से भी मोटी तहरेगी मेरे पिता ने तुम पर जो भारी जुआ रखा था उसे मैं और भी भारी करूँगा मेरा पिता तो तुमको कोडों से ताड़ना देता था परंतु मैं बिच्छ तीसरे दिन जैसे राजा ने तहराया था तीसरे दिन मेरे पास फिर आना वैसे ही यारोबाम और सारी प्रजा रहुबियाम के पास उपस्तित हुई तब राजा ने उनसे कड़ी बाते की और रहुबियाम राजा ने बुढों की दी हुई सम्मती छोड़कर जवानों की सम्मती के अनुसार उनसे कहा मेरे पिता ने तो तुम्हारा जुआ भारी कर दिया था परंतु मैं उससे और भी कटिंग कर दूँगा मेरे पिता ने तो त इसाथ के पूत्र यारवाम से कहा था उसको पूरा करने के लिए परमेश्वर ने ऐसा ही तहरा था जब समस्त इस्राइलियों ने देखा कि राजा हमारी नहीं सुनता तब वे बोले दाउत के साथ हमारा क्या अंश हमारा यिशे के पूत्र में कोई भाग नहीं है एस्राइलि राजय करता रहा तब राजा रहूबियाम ने हदोराम को जो सब बेगारों पर अधिकारी था भेज दिया और इसराइलियों ने उस पर पत्राव किया और वो मर गया तब रहूबियाम फूर्टी से अपने रत पर चड़कर यरुशलीम को भाग गया यो इसराइल दाउत के घ रहूदा और बिन्यामिन के घराने को जो मिलकर एक लाक असी हजार अच्छे योदा थे इकटा किया कि इसराइल के साथ युद्ध करे जिससे राजी रहूबियाम के वश में फिर आ जाए तब यहवा का ये वचन परमेश्वर के भक्त शमाया के पास पहुंचा यहुदा क राजा सुलेमान के पुतर रहूबियाम से और यहुदा और बिन्यामिन के सब इसराइलियों से कह यहुदा यो कहता है कि अपने भाईयों पर चढ़ाई करके युद्धन करो तुम अपने अपने घर लोट जाओ क्योंकि यह बात मेरी ही और से हुई है यहुदा के वचन मा पा, बेदसूर, सोको, अदुल्लाम, गत, मारेशा, जीप, अदोरे, लाकिश, अजेका, सोरा, अयालोन और हेब्रोन जो यहुदा और बिन्यामिन में हैं दृड किया उसने दृड नगरों को और भी दृड करके उनमें प्रधान टहराए और भोजन वस्तु और तेल और ध तिंत दृड कर दिया, यहुदा और बिन्यामिन तो उसके अधिकार में थे, सारे इसराइल के याजक और लेविय भी अपने सारे देश से उठकर उसके पास गए, यो लेविय अपनी चराईयों और नीज भूमी को छोड़ कर यहुदा और यरुशले में आए, क्योंकि या लेवियों के बाद इसराइल के सब गोतरों में से जितने मन लगाकर इसराइल के परमेशर यहुवा के खोजी थे, वे अपने पीतरों के परमेशर यहुवा को बली चड़ाने के लिए यरुशलेम को आए, उन्होंने यहुदा का राज्य स्थिर किया, और सुलेमान के पु दावुद का पुत्र यरिमोत और माता यिशे के पुत्र इलियाप की बेटी अभिहेल थी, उससे यूश, शमर्याह और जाहाम नामक पुत्र उत्पन्न हुए, उसके बाद उसने अप्शालों की बेटी माका से विभा कर लिया और उससे अभियाह, अत्ते, जीजा और शलो उमीत उत्पन्न हुए, रहुबियाम ने 18 रानिया ब्याहली और 60 रखेलिया रखी और उसके 28 बेटे और 60 बेटिया उत्पन्न हुई, अप्शालों की बेटी माका से वह अपनी सब रानियों और रखेलियों से अधिक प्रेम रखता था, रहुबियाम ने माका के बेटे अलग अलग करके यहुदा और बिन्यामिन के सब देशों के सब गड़वाले नगरों में ठहरा दिया और उन्हें भोजन वस्तु बहुदायत से दी और उनके लिए बहुत सी स्थिया ढूंडी दूसरा इतिहास बारा अध्या एक से सोला तक परन्तु जब रहुबियाम का रा कारण राजा रहुबियाम के पांचवे वर्ष में मिस्र के राजा शिशक ने बारहसो रत और साथ हजार सवार लिये हुए यरुशलेम पर चढ़ाई की और जो लोग उसके संग मिस्र से आए अर्थात लूबी सुक्याई कूशी ये अंगिनित थे उसने यहुदा के यरुशलेम एकटे हुए थे आकर कहने लगा यहुदो यो कहता है कि तुमने मुझको चोड़ दिया है इसले मैंने तुमको चोड़ कर शिशक के हाथ में कर दिया है तब इस्राइल के हाकिम और राजा दीन हो गय और कहा यहुदा धर्मी है जब यहुदा ने देखा कि वे दीन हुए हैं तब यहवा का ये वचन शमाया के पास पहुंचा वे दीन हो गए हैं मैं उनको नश्ट न करूँगा मैं उनका कुछ बचाव करूँगा और मेरी जलजलाट शिशक के द्वारा यरुशलिम पर न भढ़केगी तो भी वे उसके अधन रहेंगे ताकि वे मेरी औ और देश-देश के राजियों की सेवा में अंतर को जान ले तब मिस्र का राजा शिशक यरुशलिम पर चड़ाई करके यहवा के भवन के अनमोल वस्तुए और राज भवन के अनमोल वस्तुए उठा ले गया वह सब कुछ उठा ले गया और सोने की जो ढ़ाले सुलेमान ने बनाई थी उनको भी वह ले गया तब राजा रहुबियाम ने उनके बदले पीतल के ढाले बनवाई और उन्हें पहरुव के प्रदानों के हाथ सौंप दिया जो राज भवन के द्वार के रखवाली करते थे जब जब राजा यहवा के भवन में जाता तब तब पहरु की दर्शा कुछ अच्छी भी थी अतह राजा रहुबियाम यरुशले में द्रड होकर राज्य करता रहा जब रहुबियाम राज्य करने लगा तब 41 वर्ष की आयू का था और यरुशले में अर्थात उस नगर में जिसे यहवा ने अपना नाम बनाय रखने के लिए इसरा किया जो बुरा है अर्थात उसने अपने मन को यहवा की खोजमेनों लगाया आदिस से अंत तक रहुबियाम के काम किया शमाया नभी और इद्दो दर्शी के पुस्तकों में वन्शावलियों की रीती पर नहीं लिखे हैं रहुबियाम और यारोबाम के बीच तो प्रिणे लगाओ